न कोई ताकत, न कोई अदावत, और चाहे पूरा सिस्टम ही क्यों ना चाहे, तेरे बोल पर अंकुश नहीं डाल सकते। बोल कि लब आजाद हैं तेरे। मोरबी में पुल हादसा तो रविवार को हुआ ना, जिसमें डेढ़ सौ लोग मारे गए। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को मोरबी पहुंचने में डेढ़ दिन क्यों लग गया? और सबसे बड़ा सवाल, इतनी बड़ी त्रासदी, gujarat के हाल के इतिहास की एक बड़ी त्रासदी, मगर राजकीय शोक की घोषणा करने में दो दिन क्यों लग गए? क्या आप जानते हैं कि gujarat के अंदर राजकीय शोक की घोषणा बुधवार को की गई है और यह घटना कब हुई? रविवार को हुई। सोमवार को नहीं, मंगलवार को भी नहीं, बुधवार को शोक की घोषणा, ऑफिशियल शोक यानी राजकीय शोक की घोषणा हुई है। और सबसे अजीबोगरीब बात कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी चाहते तो सोमवार को पहुंच सकते थे, नहीं पहुंचे। आधा मंगलवार निकल गया और चार बजे पहुंचते हैं मोरबी। मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूं, ऐसा क्या जरूरी था कि प्रधानमंत्री को आते आते डेढ़ दिन लग गए? ऐसा क्या जरूरी था कि राजकीय शोक की घोषणा में आपको दो दिन लग गए? मैं आपको बतलाता हूं क्यों। राजकीय शोक की जब घोषणा होती है ना दोस्तों, तो राज्य के अंदर कोई भी सरकारी समारोह नहीं हो सकता। मगर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को चुनावों से संबंधित कार्यक्रम करने थे। याद कीजिए, रविवार की रात यह त्रासदी होती है और सोमवार की सुबह केवड़िया में स्टैच्यू ऑफ यूनिटी में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ये टोपी पहनकर वहां पर भाषण देते हैं। बात वहां नहीं रुकी, दोपहर में जाकर बनासकांठा में वो एक रैली को संबोधित करते हैं, तब तक उनके कपड़े भी बदल जाते हैं। यानी कि प्रधानमंत्री एक शोक मना रहे हैं, मातम में हैं, और उन्होंने कपड़े भी बदल दिए और दूसरी रैली को भी संबोधित करने लगे। बात वहां नहीं रुकी, उसके बाद उन्होंने ट्रेन को हरी झंडी भी दिखाई। प्रधानमंत्री ने तीन फंक्शन किए। कायदे से उनका रेल मंत्री हरी झंडी दिखा सकता था, मगर प्रधानमंत्री दिखा रहे थे। क्यों? क्योंकि इन तीनों आयोजनों का जो ताल्लुक है वो gujarat के साथ है। अब जाहिर सी बात है, साल के अंत में gujarat में चुनाव है, इसलिए प्रधानमंत्री नहीं चाहते कि वो ऐसे किसी मौके को मिस करें जिसके जरिए भारतीय जनता पार्टी को वोट्स मिल सकते हैं। क्योंकि मोरबी में जो घटना हुई उसने भारतीय जनता पार्टी की पोल खोलकर रख दी है। उसने पोल खोलकर रख दी है gujarat के बारे में, जिसके बारे में कहा जाता है कि ये एक मॉडल स्टेट है पूरी देश की नजरों में, पूरी दुनिया की नजरों में।
अब आप कह सकते हैं कि प्रधानमंत्री आज मंगलवार को चार बजे पहुँचे मोरबी, इतना लेट क्यों? वो इसलिए कि उन्हें राजस्थान में एक बड़े आयोजन को संबोधित करना था। और वो आयोजन क्या है दोस्तों, आपके स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, यहां प्रधानमंत्री जो हैं तमाम लोगों के साथ बैठे हुए हैं। यहां आप देख सकते हैं, यहां पर वो अशोक गहलोत के साथ हैं और ये जो आयोजन है उसका नाम है मंगल धाम की गौरव गाथा। यह आयोजन कहां हो रहा है? राजस्थान में हो रहा है। और राजस्थान में कब चुनाव हैं? अगले साल के अंत में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी चुनावों से जुड़े किसी मौके के आयोजन को नहीं मिस करना चाहते। सीधा सा सवाल है आपसे, राजस्थान जाना ज्यादा जरूरी था या फिर मोरबी जाकर वहाँ पर लोगों से मिलना, वो परिवार जो अपना सब कुछ गंवा चुके हैं उनसे मिलना? राजकीय शोक की घोषणा में दो दिन का विलंब क्यों? ताकि इन दो दिनों में भारतीय जनता पार्टी चुनावों से जुड़े तमाम आयोजन करते रहे, उद्घाटन करते रहे, रैलीज करते रहे, जबकि कांग्रेस ने साफ तौर पर कह दिया है कि हमने तमाम चुनावी रैलीज को जो है रद्द कर दिया है। मगर प्रधानमंत्री Narendra Modi statue of unity पे जाके भाषण भी देते हैं, उत्तरी बनासकांठा में जाके भाषण देते हैं और उसके बाद एक ट्रेन को हरी झंडी भी दिखलाते हैं। क्यों? क्या मोरबी की जनता का दर्द उनके लिए मायने नहीं रखता? और आप जानते हैं दोस्तों, मीडिया का सबसे ज्यादा शर्मनाक किरदार है। मैं आपको दो क्लिप्स दिखाने वाला हूं, दो बड़े न्यूज चैनल्स का। सबसे पहले एबीपी न्यूज देखिएगा। एबीपी न्यूज इस मौके पर भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का गुणगान कर रहा है। पापा की परी की नजरों में पापा जी के क्या मायने हैं, आप खुद देखिए।
तैतालीस साल पहले आपको बता दें, इसी मोरबी में एक बड़ा संकट आया था, जब मच्छू नदी का बाँध टूट गया था और उसके बाद उसके सैलाब ने मानो मोरबी को बहा लेने की ठानी थी। तब आरएसएस के एक स्वयंसेवक के तौर पर नरेंद्र मोदी की ओर से अपनी भूमिका का निर्वहन किया गया था और उनकी ओर से लोगों को मदद पहुंचाई गई थी।
देखा आपने, बात यहां नहीं रुकती, मगर अब जो मैं आपको दिखाने वाला हूं वो और भी ज्यादा शर्मनाक है। यहां पर aaj tak का एक एंकर जो 21 दिन तिहाड़ जेल में बिता चुका है, वो इस घटना के लिए मृतकों को जिम्मेदार मान रहा है, आम इंसान को जिम्मेदार मान रहा है। ये लोग इतना नीचे गिर सकते हैं कि भारतीय जनता पार्टी की साख बचाने के लिए ये लोग मुर्दों को भी नहीं बख्शेंगे। देखिए ये वीडियो, और हम सब के लिए, हमारे सभ्य समाज के लिए, पत्रकारिता के लिए यह सबसे शर्मनाक लम्हा है। देखिए,
इसके अलावा इस दुर्घटना के लिए जो वहाँ लोग मौजूद थे उनकी भी तो कुछ ज़िम्मेदारी बनती है। कुछ लोगों को यह बात आज हमारी बुरी लग सकती है, आज का दिन तो नहीं है ये कहने का, लेकिन फिर भी कड़वा सच यह है कि लोग खुद भी कहीं ना कहीं इस हादसे के दोषी जरूर हैं।
है ना शर्म की बात? क्या इन पत्रकारों को शर्म आती है कि इस मौके पर भी आप महिमा मंडन कर रहे हो प्रधानमंत्री का, इस मौके पर भी आप भारतीय जनता पार्टी को बचने का रास्ता दे रहे हो, इस मौके पर भी आप एक आसान सा सवाल नहीं पूछ रहे हो कि जिस कंपनी Oreva ट्रस्ट ने इसकी मरम्मत की, मरम्मत के बावजूद पुरानी वायर्स क्यों लगी हुई थी? जब ये एंकर मुर्दों पर दोष दे रहा है, क्या उसने यह सवाल पूछा कि आखिर प्रशासन ने क्यों इतनी बड़ी तादाद में लोगों को उस पुल में जाने की अनुमति दे दी? क्या इसने प्रशासन से पूछा? क्योंकि इस वक्त क्या हो रहा है दोस्तों, भारतीय जनता पार्टी का पूरा प्रचार तंत्र अब एक कॉन्स्पिरेसी थ्योरी की बात कर रहा है। वो लोग ये कह रहे हैं कि लोग जो हैं पुल को हिला रहे थे, उसी के चलते पुल टूट गया, मगर इस पुल को तो एक अरसे से हिलाया जा रहा है। क्या कहीं पर भी प्रशासन ने लिखा था कि पुल हिलाना मना है? लोग जो पिछले कई सालों से कर रहे हैं, सौ सालों से कर रहे हैं, वो आज भी वही कर रहे थे। जो कंपनी Oreva ट्रस्ट, जो कि अजंता वॉल क्लॉक से जुड़ी हुई है, आपने यह ज़िम्मेदारी इन्हें दी थी। वो अजंता वॉल क्लॉक्स जो कि भारतीय जनता पार्टी की बहुत करीबी है, अब उन्होंने काम नहीं किया, ये तो उनकी ज़िम्मेदारी है ना। आप मुर्दों पर क्या दोष दे रहे हो भाई? और सबसे शॉकिंग बात दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मोरबी आने वाले थे और देखिए किस तरह से रंग रोगन किया जा रहा है अस्पताल का। प्रधानमंत्री खुद को प्रधान सेवक कहते हैं, वो राजा नहीं है कि एक राजा कहीं पर आ रहे हैं और उस अस्पताल में जहाँ मौत पसरी हुई है, जहाँ कई लोग चोटिल पड़े हुए हैं, वहाँ का आप रंग रोगन करने लगे। कितनी शर्मनाक बात है। और बात यहाँ नहीं रुकती, जिस मोरबी पुल पर यह हादसा हुआ है वहाँ के बारे में जो पत्रकार हैं वो बता रहे हैं वहाँ पर बिल्कुल चुनावी रैली जैसा माहौल है। यानी कि इस पूरे माहौल को इस तरह से बनाया जाए कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और भारतीय जनता पार्टी को ज्यादा से ज्यादा फायदा हो, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का महिमा मंडन हो। और अगर आपको मेरी बात पर विश्वास नहीं है तो मैं आपको झलक दिखाना चाहूँगा उन तमाम न्यूज चैनल्स का जिनका कवरेज चल रहा है इस वक्त अपने न्यूज चैनल्स पर। देखिए किस तरह की शर्मनाक कवरेज आपके स्क्रीन पर। मोरबी के टूटे पुल में भी वोट। यहां पर सीताराम येचुरी, दिग्विजय सिंह और गुजरात के मुख्यमंत्री की तस्वीर है। मैं zee news से एक सवाल पूछना चाहता हूं कि दिग्विजय और सीताराम येचुरी दोनों विपक्ष के नेता हैं, वो तो भारतीय जनता पार्टी से सवाल करेंगे। zee news ये भूल चुका होगा कि पत्रकारिता का सबसे बड़ा धर्म होता है सरकार से सवाल करना, ताकतवर से सवाल करना, और यहां पर ताकतवर BJP है, यहां पर सत्ता में BJP है, लिहाजा सवाल उनसे होगा। zee news ये बात भूल गई हो, मगर विपक्ष का यह किरदार होता है, इसलिए आप इस तरह की सुपारी जो है विपक्ष के खिलाफ लेकर ना चलें। बात यहां नहीं रुकती दोस्तों, ये देखिए एक और शर्मनाक तस्वीर, वो तबाही जिसने मोरबी को बनाया भुतहा, मच्छू नदी पर 43 साल बाद फिर वैसा ही हादसा। और बीच में देखिए एंकर खड़ी हुई हैं और पीछे क्या लिखा हुआ है, मार डाला। मार डाला क्या है आप जानते हैं ना, वो फिल्म देवदास का गाना था जिसमें ऐश्वर्या राय और माधुरी दीक्षित गा रही होती हैं, मार डाला। ये एक त्रासदी है, इसको भी आपने फिल्मी बना दिया, इसको भी आपने नाटक बना दिया। क्या एक मौके की गरिमा, एक मौके की शालीनता बिल्कुल नहीं है? यानी कि आपका एक एंकर मुर्दों पर दोष मढ़ रहा है, जो लोग मारे गए हैं या जिन्हें चोटें लगी हैं उस पर दोष मढ़ रहा है, और यहां पर आप ड्रामा कर रहे हो मार डाला। फिर मैंने कहा ना कि इनका मकसद जो है वो सिर्फ प्रधानमंत्री का महिमा मंडन करना है। मसलन zee news का यह कार्यक्रम देखिए, मोरबी के जख्म मोदी का मरहम। मोदी का मरहम, मोदी का मरहम कहां से है? मोदी जी तो पहुंचे भी नहीं वहां। मोदी जी ने वहां पहुंचने में डेढ़ दिन लगा दिए। अब मैं इस वक्त जब आपसे बात कर रहा हूं, वहां पर गुजरात में राजकीय शोक की घोषणा नहीं की। प्रधानमंत्री तो लगातार कपड़े बदल रहे थे, कल उन्होंने दो-दो बार कपड़े बदल दिए, तीन-तीन रैलीज का हिस्सा हुए, तीन-तीन ऐसे आयोजनों का हिस्सा हुए जिससे उन्हें चुनावी फायदा मिल रहा था। और आप ये कहते हैं मोदी का मरहम, कहां से मरहम है भाई? और फिर देखिए साहब रिपब्लिक, हालांकि रिपब्लिक की इस बात की तारीफ करनी होगी कि कल उन्होंने गुजरात के मुख्यमंत्री से सवाल जरूर पूछे। ये वो न्यूज चैनल है जो सवाल सिर्फ विपक्ष से पूछता है, मगर कल इन्होंने मुख्यमंत्री से खुल के सवाल पूछे। मगर आज देखिए क्या चल रहा है, ऊपर देखिए, सिस्टम पर सवाल, कौन कौन कसूरवार। मुझे लगता है कि प्रधानमंत्री कार्यालय से कॉल आ गया होगा अर्नब गोस्वामी के पास। अब ये लोग सिस्टम की दुहाई दे रहे हैं। सिस्टम कहां से हो गया? ये सिस्टम किसके हाथ में है? पिछले 25 सालों से ये सिस्टम भारतीय जनता पार्टी के हाथ में है। उसमें एक बहुत बड़ा वक्त नरेंद्र मोदी जी यहां पर मुख्यमंत्री थे, प्रधानमंत्री मोदी वहां पर मुख्यमंत्री थे। तो इस सिस्टम किसका है? और मैं आपसे एक और सवाल पूछना चाहता हूं, खासकर न्यूज चैनल से, gujarat मॉडल की दुहाई कौन देता रहा है? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, क्योंकि इसी gujarat मॉडल के आधार पर आपने 2014 में सत्ता हासिल की। आज किस मॉडल की बखिया उधेड़ी जा रही है? gujarat मॉडल की। मगर आप क्या कर रहे हैं? आप जो है इस तरह से प्रोपेगेंडा चला रहे हैं। और इनके पास एक और मौका मिल गया जनता का ध्यान भटकाने के लिए। यह खबर, इस खबर में दावा किया जा रहा है कि जो महाठग है सुकेश चंद्रशेखर, जो इस वक्त जेल में बंद हैं, उसके हवाले से ईडी ने एक खबर जो है चलाई है। वो क्या कि सुकेश चंद्रशेखर ने सत्येंद्र जैन को 10 करोड़ रुपए दिए। ये वही महाठग है ना जिसके हवाले से एक और बयान आया था आपकी स्क्रीन पर। यह खबर आई थी जिसमें कहा गया था इस सुकेश चंद्रशेखर ने जैकलीन फर्नांडिस को यह कहकर फोन किया था कि मैं अमित शाह के दफ्तर से बोल रहा हूं, और उसने जैकलीन फर्नांडिस के मेकअप मैन से बात की और उसके बाद जैकलीन फर्नांडिस से दोस्ती की। अब यह महाठग तो इस तरह से बातें करता रहा है ना, कभी यह कहता है कि मैं अमित शाह के दफ्तर से बोल रहा हूं, अब आप दावा कर रहे हैं कि साहब उसने 10 करोड़ सत्येंद्र जैन को दिए। इस खबर का मकसद सिर्फ एक है, मोरबी से जनता का ध्यान भटकाया जाए, इसके अलावा कुछ नहीं। हकीकत यह है कि चुनावी राजनीति के लिए भारतीय जनता पार्टी ने तमाम हदों को पार कर दिया है और उसका पालतू मीडिया उससे भी ज्यादा घटिया पत्रकारिता का मुजाहिरा प्रदर्शन कर रहा है, जो अपने आप में कितने शर्म की बात है, कितने शर्म की बात है। कल्पना कीजिए दोस्तों, यही हादसा किसी और राज्य में हुआ होता मोरबी का, तब मीडिया का क्या तेवर होता। ये ना भूलें, जब आज से 6 साल पहले पश्चिम बंगाल में एक पुल हादसा हुआ था, तब प्रधानमंत्री ने किस तरह से ताना कसा था उस वक्त की ममता बनर्जी सरकार पर, याद है कि नहीं आपको? सुनिए प्रधानमंत्री ने क्या कहा था।
ब्रिज टूट गया, ये एक्ट ऑफ गॉड नहीं, ये तो एक्ट ऑफ फ्रॉड है, फ्रॉड। एक्ट ऑफ फ्रॉड का परिणाम है। ये एक्ट ऑफ गॉड तो उस मात्रा में जरूर है क्योंकि चुनाव के दिनों में गिरा ताकि पता चले कि आपने कैसी सरकार चलाई है, इसलिए भगवान ने लोगों को संदेश दिया है।
तो सुना आपने, ये थे प्रधानमंत्री के शब्द। इस तरह से वो act of God, act of fraud, और ये कह रहे थे कि जनता, भगवान ने सजा दी है। अरे भगवान ने सजा दी, मारा तो आम इंसान गया ना प्रधानमंत्री। अब gujarat के बारे में आपका क्या कहना बताइए ना, यहां पर किसने किसको सजा दी?
और दिलचस्प बात यह है कि प्रधानमंत्री ने आज से छह साल पहले जिस अंदाज में यह भाषण दिया था ना, इस अंदाज में विपक्ष के किसी नेता ने भाषण नहीं दिया है। राहुल गांधी से जब सवाल पूछा गया था तो उन्होंने साफ तौर पर कह दिया था कि मैं इस मुद्दे पर टिप्पणी नहीं करूंगा। किसी भी विपक्ष के नेता ने इस तरह की भाषा का इस्तेमाल नहीं किया जिस तरह की भाषा का इस्तेमाल आज से पांच छह साल पहले प्रधानमंत्री ने बंगाल के बारे में किया था। वाकई मोरबी ने भारतीय समाज को बतला दिया है कि वो अंदर से कितना खोखला है। मोरबी ने यह भी बतला दिया है कि मीडिया के गिरने की कोई हद नहीं है, ये तमाम हदों को पार कर सकते हैं क्योंकि इन्हें नौकरी बजानी है भारतीय जनता पार्टी की, क्योंकि ये कहीं ना कहीं उनके प्रवक्ता बन गए हैं, उनके हिटमैन हो गए हैं, उनके नाम की सुपारी लेकर चलते हैं। मीडिया को शर्म आनी चाहिए। मगर यहां NewsClick पर हम आपके मुद्दे की बात करते हैं, जनता के हक की बात करते हैं। Abhisar sharma को दीजिए इजाजत। नमस्कार।